गजब का खेला हो गया जी। एक तरफ हमारे शिक्षक नेताजी लोग भाषण देते रह गए और दूसरे तरफ हमारे अपर मुख्य सचिव श्री दीपक कुमार जी यहाँ उस चीजों को नोट करते रह गए। 18 नवंबर का दिन था। 18 नवंबर के दिन को हम काला दिन कहें या जादू कहें, ये तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शिक्षक नेता जो है राज्यकर्मी का दर्जा लेने गए थे, यानी कम से कम ये सोच रख रहे थे राज्यकर्मी नहीं तो कम से कम पूर्ण वेतनमान लेकर के आएँगे, पूर्ण वेतनमान नहीं तो कम से कम पुरानी पेंशन लेकर के आएँगे, और वो भी नहीं तो कम से कम ऐच्छिक स्थानांतरण तो लेकर के ही आएँगे। लेकिन हुआ यूँ कि राज्यकर्मी की दर्जा के साथ बेस्ट ऐप का एक कनेक्शन जुड़ गया। अब क्या है ये बेस्ट ऐप का कनेक्शन, इसकी पूरी पड़ताल हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आप लोग निश्चित तौर पर ईमानदारी से अपने सभी शिक्षक साथियों तक इस वीडियो को पहुंचाने का प्रयास करिए। पूरी तरीके से इस वीडियो में हम पड़ताल करेंगे कि आपके लिए बेस्ट ऐप जो है कितना जो है सो फायदेमंद है और कितना घातक है। तो सभी शिक्षित वर्ग इन चीजों को जरूर देखें और इन चीजों को एकदम गौर से एकदम आत्मसात भी करने का प्रयास करें। यानी हुआ यूँ कि 18 नवंबर के का दिन जो था, एक तरफ शिक्षा मंत्री के सामने हमारे शिक्षक नेता शिक्षक प्रतिनिधि अपनी अपनी डफली और अपनी अपनी राग सुनाते रह गए, और वहीं पर अपर मुख्य सचिव हमारे जो थे दीपक बाबू, उन्होंने शिक्षकों के लिए प्रेम भरा पत्र जो है तैयार करता रहा। एकदम लंबा चौड़ा प्रेम भरा पत्र जो है आपके लिए तैयार है, जिसके बारे में आगे हम डिस्कस करने वाले हैं। शायद ही कोई शिक्षक ऐसे होंगे जो ये नहीं सोचे होंगे कि, कि जो हमारे शिक्षक, शिक्षक नेता प्रतिनिधि को जो शिक्षा मंत्री ने बुलाया है तो कहीं ना कहीं कुछ न कुछ बेस्ट होने वाला है। तो बेस्ट तो हो ही गया ना आपके लिए, जो बेस्ट ऐप के रूप में आया है। आप सोच रहे थे कोई ऐसे शिक्षक कोई ही शायद होंगे जो नहीं सोचे होंगे, अपने मन में ख्याली पुलाव नहीं पकाए होंगे कि राज्यकर्मी का दर्जा हो, पुरानी पेंशन हो या पूर्ण वेतनमान हो, ऐच्छिक स्थानांतरण हो या इंडेक्स की बाध्यता हो, कुछ भी हो, जो भी हो, वो सारे मांग में कुछ न कुछ तो मतलब माना ही जाएगा, कुछ न कुछ तो हमें फायदा होगा, या नहीं तो कम से कम 40% वेतन वृद्धि की बात हो रही है, हमें निश्चित रूप से दिया ही जाएगा। तो ये बातें चल रहा था मन में। लेकिन खैर छोड़िए इन बातों को, क्योंकि आपने शिक्षक से ज्यादा शिक्षक नेता बना रखा है, शिक्षक संगठन बना रखा है, तो कहीं न कहीं वो आप, आपकी जो अभिलाषाएँ हैं, जो आपकी जो इच्छाएँ हैं, वो अब पूरी होने की संभावनाएँ बिल्कुल नहीं है। हो सकता है तो कहीं सोची समझी रणनीति के तहत आपके लिए वो मीटिंग बुलाई गई हो। कहा ही जाता है कि फूट डालो और राज करो, यानी ये भी कहते हैं कि घर फूटे और गवार लूटे। तो यानी स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल सक्सेस की 92 में। यदि आप चाहते हैं प्रधान शिक्षक की परीक्षा की तैयारी करें तो आपके लिए हम एक नंबर दे रहे हैं। प्रधान शिक्षक आप बनना चाह रहे हैं तो eight nine six nine zero nine four one zero three से निश्चित रूप से संपर्क करिए। व्हाट्सएप के माध्यम से कॉल नहीं कीजिए, व्हाट्सएप से संपर्क करिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। कॉल करने में बहुत ज़्यादा यानी भर दिन कॉल आते रहते तो समस्याएं हो जाती है। इस नंबर पर आप मैसेज करिए और आप मटेरियल आप अपने लिए प्राप्त कर सकते हैं या लाइव क्लास के जरिए आप जो है प्रधान शिक्षक की बेहतर तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए आज आते हैं हम मूल बातों पर। मूल बात यह है हमारा कि 18 नवंबर की बात ही हम कर रहे हैं, जो ये आपके सामने 18 नवंबर है। आपके लिए राज्यकर्मी और पूर्ण वेतनमान, ऐच्छिक स्थानांतरण, पुरानी पेंशन, इन सबको तो छोड़ ही दीजिए। आपके लिए जो आप बेस्ट अपने जीवन में खोज रहे थे तो आपके लिए ये बेस्ट ऐप नामक जो है आ गया है आपके जीवन में चकाचौंध लगाने के लिए, जिसमें आपके लिए सबसे बड़ा उपहार यही है। आप देखे होंगे कि हमारे एक शिक्षक नेताजी जो थे उनके द्वारा ये कहा जा रहा था कि 1961 की बातें कही जा रही थी, 1961 की धारा उनको समझाया जा रहा था शिक्षा मंत्री को। ये कहा जा रहा था कि यदि शिक्षक 12 बजे तक उपस्थित नहीं होता है, आपने वीडियो को देखा होगा ठीक से तो निश्चित रूप से आपने इस, आपको ये चीज पता होगा, यदि शिक्षक 12 बजे तक नहीं आता है तो उनके कॉलम में लाल कलम ऐसे घसा जाएगा, और यदि 12 बजे के बाद तक भी शिक्षक नहीं आता है तो उनके उनको सीएल भरा जाएगा। वेतन काटना कहीं ना कहीं मानवाधिकार का उल्लंघन है, निश्चित रूप से आपने सुना होगा। लेकिन हुआ यूं कि जैसे ही इन बातों को हमारे शिक्षा मंत्री, हमारे अपर मुख्य सचिव जी ने सुना, वैसे ही आपके लिए ये पत्र तैयार करके, जिसको हमने अभी जस्ट कहा कि 18 तारीख को प्रेम भरा पत्र जो है शिक्षा विभाग के द्वारा जो है जारी किया गया है। स्पष्ट रूप से इसको ध्यान से देखिएगा, हर एक पॉइंट को हम आपको एकदम नोटिस करके समझाएंगे कि क्या करना है, कैसे करना है, तो इन बातों को ध्यान रखिएगा। सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को यह कहा गया है। देखिए बेस्ट ऐप आखिर है क्या, तो आपको पता ही है कि बेस्ट ऐप के माध्यम से पहले भी अनुश्रवण हुआ है, बहुत बार हो चुका है विद्यालय का और आगे भी होगा। तो जिला शिक्षा पदाधिकारी को कम से कम 8 विद्यालय दिया गया है और माध्यमिक विद्यालय कम से कम यानी प्रारंभिक विद्यालय और माध्यमिक में कम से कम 3 विद्यालय दिया गया है। सभी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी जो डीपीओ वर्ग के लोग हैं वो कम से कम प्रारंभिक विद्यालय 10 और यहाँ पर देख लीजिए तो जो माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय है 4 का अनुश्रवण करना है। सभी कार्यक्रम पदाधिकारी जो हमारे हैं, जिनको पीओ आप कहते हैं, कार्यक्रम पदाधिकारी भी घूमेंगे और 10 और 5 विद्यालय का निरीक्षण करेंगे। तो सभी पीओ के साथ साथ आपके सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी भी कम से कम 20 विद्यालय और कम से कम 5 विद्यालय का निरीक्षण करेंगे। तो कहीं ना कहीं एक दिन में एक विद्यालय उनको करना ही पड़ेगा। अगर एक दिन के बाद अगर गैप करते हैं तो उनको कहीं ना कहीं मान लीजिए कि एक दिन अगर गैप करते हैं, करके आते हैं घूमने के लिए भ्रमण पर, तो उनको 2 से 3 विद्यालयों का निरीक्षण करना ही पड़ेगा, अनुश्रवण करना ही पड़ेगा। अब यहाँ से बात आ जाती है, जब ये लोग 20 से 25 विद्यालयों का निरीक्षण करेंगे तो बेस्ट ऐप को आपको पता है कि पहले भी आप लोगों ने देखा ही है, लेकिन इस बार बहुत ही बारीकी से जैसे जैसे वहां पर हमारे शिक्षक नेताजी कह रहे थे कि 1961 की धारा में कहा गया वेतन नहीं काटना है, और यहां पर स्पष्ट रूप से जो जो बेस्ट ऐप है, ये कह रहा है, जो शिक्षा विभाग का ये पत्र है, ये कह रहा है कि सबसे पहले आप जाइए और अगर अनुपस्थित हैं तो उनके जो है वेतन को काटिए। देख लीजिए क्या है इस चीज़ का। यहाँ देखिए ई ई जो है शिक्षा कोष डाउनलोड करना है उन लोगों को और लॉगिन विथ जो है प्रोवाइड यूजर आईडी जो पासवर्ड होगा उसके माध्यम से वो लॉगिन करेंगे। लॉगिन के बाद उसमें बेस्ट का जो ऑप्शन आएगा उसको चुनेंगे, उसके बाद ऑब्जर्वेशन का ऑप्शन आएगा उसको चुन करके इसको आगे की ओर बढ़ाएंगे, ठीक है। तो बेस्ट ऐप के माध्यम से हो जाएगा। तो ये था मुख्य बातें। अब देखिए यहाँ से आ जाता निर्देश क्या दिया गया अनुसर्वण के दौरान। तो इन बातों को खासा रूप से आप इसको इसमें आ, मतलब ध्यान नहीं दे सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन मुख्य बात यहाँ पर आ जाता है। देखिए कि शिक्षक जो है बच्चों की उपस्थिति मिनिमम सिक्सटी परसेंट कही गई है। सिक्सटी परसेंट से कम यदि आपके विद्यालय में बच्चे उपस्थित रहते हैं तो आप जाएंगे, बच्चों को बुलाएंगे, अभिभावक से संपर्क करेंगे, आपके साथ साथ जो है शिक्षा समिति के सदस्य जाएंगे और कम से कम पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति को अनिवार्यता दी गई है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी बातें हैं, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं अगला जो मुख्य पॉइंट हमारा कहां पर जा रहा है। तो ये जो है आपका, हाँ एक देखिए ये भी है, ये भी कहा गया इसमें कि जो विद्यालय अनुसर्वण के दौरान ये पाया गया है कि विद्यालय निर्धारण निर्धारित समय पर नहीं खुलता है और, और इस जो है ना ही खुलता है और ना ही समय से बंद होता है। यानी जो है जैसे नौ बजे का टाइम है तो विद्यालय खुलता है नौ बजे तीस, नौ बज करके यानी बात कहिए दस बजे, साढ़े नौ बजे, नौ पंद्रह, नौ पैंतालीस जो भी कहिए, तो नौ, नौ बजे एक, एक मतलब जो जो एग्जैक्ट टाइम आप कहते हैं उसमें नहीं खुलता है और बंद होने का टाइम जो आपका चार बजे है तो एग्जैक्ट टाइम जिसको कहते हैं उसमें बंद नहीं होता, उससे पहले बंद हो जाता है, ये कहना है इनका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। इसमें सबसे बड़ी बातें कहां पर दी गई, तो ये सबसे बड़ी बातें शुरुआत यहां से होता है। अब यहां पर स्पष्ट रूप से कहा गया है विद्यालय अनुसर्वण के दौरान किसी शिक्षक शिक्षिका को विद्यालय से बिना सूचना अनुपस्थित पाया जाता है तो विद्यालय के प्राचार्य द्वारा जो है अनुसर्वण पदाधिकारी की उपस्थिति में उसमें अनुपस्थित शिक्षक शिक्षिका के संदर्भ में जो है शिक्षक अनुपस्थिति पंजी में अनुपस्थित दर्ज करना होगा। यानी यदि विद्यालय को बिना सूचना के शिक्षक यदि गायब हैं तो उस स्थिति में क्या करना होगा, उनके सामने में प्रधान शिक्षक के द्वारा उसमें अनुपस्थित भरना होगा। जबकि प्राचार्य प्रधानाध्यापक के बिना सूचना अनुपस्थित रहने की स्थिति में अनुसर्वण के दौरान जो है अनुपस्थित यानी अनुपस्थिति दर्ज किया जाएगा, उपस्थिति पंजी में अनुपस्थिति दर्ज किया जाएगा एवं अनुपस्थिति जो है प्राचार्य प्रधानाचार्य शिक्षक शिक्षिका को उक्त तिथि का वेतन भुगतान स्थगित किया जाएगा। ये कह रहा है, देखिए उन्नीस सौ इकसठ का अधिनियम क्या कह रहा है, जो उस दिन समझाया जा रहा था ठीक उसके विरुद्ध उसी डेट में लेटर निकालने का मतलब ये होता है कहीं न कहीं हो सकता है तो आपका सोची समझी साजिश थी, आपको ये सुनाया गया कि उन्नीस सौ इकसठ की धारा क्या कह रही है और उसी के एवज में जो है काम होने वाला है, ये आपको सुनाया गया है। तो आप इन चीजों पर भी तैयार रहें, तत्पर रहें। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगला पॉइंट हमारा क्या कहता है, देखिए ये आपको जो है किनको ये मतलब दिया गया है, इसको आप लोग पढ़ लेंगे स्क्रीनशॉट लेकर के, कुछ खास बातें नहीं है। तो ये मुख्य रूप से मुख्य बातें यही था कि जो आपको जो काम अट्ठारह, यहाँ देख लीजिए, हाँ अट्ठारह तारीख के ही डेट में लिख रहा है, दीपक कुमार जो अपर मुख्य सचिव है उनके द्वारा निकाला गया है।
तो हमारा कहना यह है कि सतर्कता हटी दुर्घटना घटी कहा ही जाता है, सतर्कता हटी और दुर्घटना घटी। तो क्यों ना आप परेशान क्यों होइएगा, परेशान होने की कोई बात नहीं है। आपको नौ से चार तो विद्यालय करना ही है, तो समय से यदि आप उपस्थित हो रहे हैं, आप धरफर में मतलब होता है ना कि फास्टली गाड़ी चलाते हैं, कहीं ना कहीं आए दिन आप देखते हैं कि हमारे शिक्षक शिक्षिका कहीं ना कहीं किसी गाड़ी के चपेट में आ जाते हैं और आकस्मिक जो है जिसको कहते हैं अकस्मात उनका जो है निधन हो जाता है। इस स्थिति को देखते हुए आप भी अपने समय का जो है एकदम ध्यान दें, समय का जो है एकदम प्रबंध का मतलब जो समय मैनेज जो टाइम मैनेजमेंट कहते हैं उसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लें और एकदम नौ बजे विद्यालय पहुँच जाएँ और एकदम अपने ईमानदारी से अपने विद्यालय का जो है कार्य को आप निर्वहन करें। तो कहीं ना कहीं आप चाहते हैं कि आपका जो सब कुछ मतलब मान लीजिए बेस्ट ऐप के माध्यम से होना ही है, शनिवार को भी आपकी जांच होगी, शनिवार को भी जांच होगी, तो कहीं ना कहीं डरने की कोई बात नहीं है। अगर डर करके आप बुधवार को देखे होंगे, कई बार जो ऐसा घटना हो जाता है, बुधवार को, शुक्रवार, गुरुवार को डर करके आप तेज़ी से गाड़ी चलाते हैं और वो डर कहीं ना कहीं आपके मन और मस्तिष्क में इतना ज़्यादा हावी हो जाता है कि आप जो है अपना नियंत्रण खो देते हैं और नियंत्रण खोने की स्थिति में कहीं ना कहीं आप जो है कहीं ना कहीं किसी प्रकार की कोई ना कोई घटना के शिकार हो जाते हैं। तो इस चीज़ों से बचना है तो निश्चित रूप से आप अपने समय प्रबंधन का थोड़ा सा एडजस्ट कर लें और अपने समय से विद्यालय को जाएँ और अपने कार्य को ईमानदारी पूर्वक उसका निर्वहन करें। चलिए वीडियो देखने बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग एकदम एकदम शेयर करिए, सभी शिक्षकों तक पहुंचाइए और एकदम प्रधान शिक्षक यदि बनना है तो आपको जो नंबर दिया गया है इस नंबर पर व्हाट्सअप करिए और एकदम प्रधान शिक्षक की परीक्षा के लिए मटेरियल के साथ साथ आप जो है लाइव क्लास ज्वाइन करिए और एकदम परीक्षा में एकदम उत्तीर्ण होकर के प्रधान बनिए, बस ठीक है, प्रधान बनिए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।